आज मसाला किचिन में तीन ऐसी रेसिपी लाई हूँ जिसे आप किसी भी ब्रातुप को आस में बना सकते हैं। आप सबको आसान खाना सिखाना मेरा मिशन है। मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजी वो भी फ्री में। तो बड़िया सी लौकी का सीजन आ गया है, ताजी ताजी लौकी मिलेगी। आज बनाते हैं लौकी के हलवे को सबसे पहले। यहां मैंने आदा किलो के आसपास की लौकी ले ली है। इस हलवे को हम बहुत सी सरल तरीके से बनाएंगे। और छीलने के बाद हम इस लौकी को ग्रेट कर लेते हैं। बीज वाला पार्ट है वाइट उसे आप इसमें हलवे में ना डाले। एक नौनिस्टिक पैन में मैं डाल रही हूं। पहले मैंने घीव अगर कुछ भी नहीं डाला है। इसे हम थोड़ा सा सेकेंगे। इन केस आप नौनिस्टिक कडाई में नहीं बना रहे हैं तो थोड़ी सी घी एक चमश डाल सकते हैं। ताजी ताजी लौकी का इतना बड़ी हालवा बनता है कि वरत में भी बहुत मज़ा आएगा खाने में। थोड़ा सा पकने के बाद एक कप डाल देती हूँ इसमें ताजा दूद। अब हम थोड़ी दे ढग कर इसे पकाएंगे जिससे लौकी और दूद आपस में मिलजुल जाएं और अच्छे से ये सौफ्ट भी हो जाए लौकी। लौकी अपना पानी भी छोड़ती है तो बीच-बीच में आप चलाते भी जाएं। जब लौकी का पानी अल्मुस्ट सूख सा जाए तब आप डाल दीजे इसमें थ्री-फोर्थ कप छीनी और साथ में एक छोटा चमच इलाइची पाउड है। वैसे इसमें कलर नहीं भी डालेंगे तब भी बहुत बढ़ी है पर अगर चाहें तो थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है जिसमें एक से तेबिल स्पून घी डाल रही हूँ और कुछ जो ड्राइफ रूट डालने हैं इसमें उसे मैं रोस्ट कर लेती हूँ। काजू, बदाम, किश्मिश आप अपने हिसाब से कोई भी ड्राइफ रूट इसके अंदर डाल सकते हो। किश्मिश लास्ट में ही पकाएं क्योंकि वो बहुत जल्दी सिख जाती हैं। इधर चीनी भी अराम से लौकी के साथ घुल मिल रही है और पक रही है बढ़िया तरीके से। कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है अगर आपको ग्रीन कलर पसंद नहीं है तो आप इसमें केसर डाल सकते थे जिसे हलका येलो कलर का बनता। अब यहां पर मेरे पास थोड़ा सा मावा रखा था करीब आदे कप के आज पास वो मैंने क्रश करके इसके अंदर डाल दिया है पर कभी-कभी अपने पास मावा नहीं होता तो ऐसे भी ये बहुत अच्छा लगेगा। और एक बात अगर आप मावा नहीं डालें तो आप आधा कप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसमें फ्राइ क्या हुआ कटा हुआ ड्राइ फ्रूट डाल देते हैं। वैसे लौकी की बर्फी कैसे बनाई जाती है वो भी मैंने रेसिपी दे रखी है आप उसे भी देख सकते हैं नीचे लिंक में डाल दूगी। बहुती टेस्टी बहुती स्वादिश्ट ये लौकी का हलवा बनकर त्यार हुगया है। थोड़ा सा मावा रखा था मैंने उप बनाना पसंद करेंगे। बहुती बढ़िया बनती है और शिव जी ने खुद इस ठंडाई का भोग स्विकार किया है। तो हम इसे पूजा में ले सकते हैं या फिर घर में प्रशाद के दौर पर बना सकते हैं। आज मैं आपको यहां पर प्री मिक्स बना के बता देती हू तो यहां मैंने लिए 2 टेबिल स्पून खस-खस, 10-12 लिएं बदाम और 2 टेबिल स्पून लिएं खरबुजे के बीच, 10-12 लिएं काजू और 2 टेबिल स्पून लिया हैं मैंने मोटा वाला सौफ, 2 टेबिल स्पून चिरोंजी जिसे चिरोली भी कहते हैं, छोटी इलाइच लिए दालचीनी लिए और थोड़े से लॉंग लिए हैं ये मसाला इसके अंदर बहुत ज्यादा स्वाद भी बढ़ाता है और टेस्ट भी बहुत अच्छे से आती है इसमें 25 से 30 दाने काली मिर्स जरू डालें गार्निशिंग के लिए मैंने थोड़ी पिस्ते की कत्रन कलर के लिए आप खूब सारा चाहें तो केसर डाल सकते हैं या थोड़ा सा फूट कलर भी डाल सकते हैं और यहां पर मैंने गुलकन दिया है जो अभी हम बनाएंगे तो उसमें हमें यूज होगा यहां मैंने 200 ग्राम चीनी ले लिए इसके बदले आप मिश्री भी ले सकते हैं पूडर को एक बार हम चान भी लेते हैं कभी-कभी इलाइची का रेशा या जो भी होता है वो पूरा च्छन जाना चाहिए अब इसी जार में हम डालते हैं खस-खस, खरभूजे के बीच, चिरोंजी, काजू, बदाम, इन सब को भी हम एक साथ पीस लेते हैं यह एक बड़ अब फिर से चीनी को डाल कर एक साथ मिक्स भी कर लेंगे और इसे एक साथ पीस भी लेंगे, इसमें थोड़ा सा मैने फूट कलर डाल दिया है, अब सारा मैने पीस कर एक बार छान लेना है, दो बार राइफरूट पीस ने से हुआ यह की बहूत ही बढ़िया वहीन हो गया और चीनी के साथ पिसा है, तो इसमें उयल भी नहीं निकलेगा। अब ये प्री मिक्स बन कर त्यार हो गया। अब इस प्री मिक्स को आप किसी मिठाई में डाल सकते हैं, जो आपका मन करें, जिस साब से आप कर सकते हैं। और होली तक भी इसे स्टोर करके रख सकते हैं, ये देखिए अब कुछ भी दाना नहीं निकला क्योंकि पर्फेक्ट पूरा पिस चुका है, इसी में मैं थोड़ा सा जाइफल को घिस देती हूँ, बस इसी की कमी थी बाकी सब चीजे हम डाल चुके हैं, चले अब देखते हैं से हमें एक ग्लास बनाना हो, तो हम कैसे बनाएं इसको, यहां मैंने दो टेबिल स्पून ये ठंडाई का प्रीमिक्स लिया है, थोड़ा सा गुलकंद ले लिया है, और मैंने लिया है एक ग्लास दूद, अब इस बोल के अंदर जो मैंने दूद, गुलकंद और ये तयार है उपर से केसर की पत्तियां और आप गार्णिश कर दीजे पिस्ते की कत्रन से, लीजिए आपका काम बिल्कुल असान हो गया, इसे कब बना रहे हैं मुझे कॉमेंट करना बिल्कुल न भूले, ये प्री मिक्स आप एर टाइट जार में रख दीजे, थोड़े दिन लीटर दूद रख दिया है गैस पर जिसे हम फाडने वाले हैं, जब कभी गलती से दूद फट जाए तब भी आप इसे बना सकते हैं, यहां मैंने पानी और थोड़ा सा सिर्का मिला दिया है, जैसे दूद उबल जाए उसे थोड़ी देर ऐसे ही चलाते रहे हैं, एकदम ग दर्माई निकल जाए, तब आप इस सिर्के वाला पानी धीरे धीरे डालते जाएं, जिससे इसका छेना बहुती मुलाइम और सौफ्ट बनेगा, जिस तरीके से हम रजगुले के लिए बनाते हैं, और जब यह हरा पानी अलग हो जाए, मतलब यह फट जाए, उसके बाद का बचा हुआ पानी बिलकुल ना डाले, यहां एक बड़ा सा बोल ले लिजिए, उसमें छनी रख दीजिए, और एक पतला सा महीन कपड़ा रख दीजिए, अब इसमें पूरा यह छेना डाल दीजिए, यह बचा हुआ पानी आप यूज कर सकते हैं सबजी की ग्रेवी में, आटा गूनने में या सूप बनाने में, अब इस ठेने के उपर ठंडा पानी डालने के बाद इसकी खटाई पूरी निकाल दीजिए, अब इस तरीक से स्क्वीज कीजिए, एक्स्ट्रा पानी निकल जाए, बहुत ही असान ऐसे बनाना, आप इसे अच्छे से कस्क के बान द यहां मैं ऐसे एक गंटे के लिए रख देती हूं, जिससे थोड़ा बहुत भी जो पानी है, वो पूरा सा निकल जाए, अब एक गंटा हो चुका, अब मैं ऐसे निकाल के आपको दिखा रही हूं, यह बिल्कुल दबा के नहीं रखा है, जैसे पनीर को दबा के रखते हैं, बस एक गोले की तरह मैंने इसे बांद के रखा, कुछ-कुछ थोड़ी-थोड़ी जो चेंजिस होते हैं, वो खास जरूरी होते हैं, अब इसको मैं कर रही हूं आधा-ाधा, आधा पार्ट मैं ऐसे ही रहने देती हूं, आधे पार्ट में दो टेबिल स्पून पिसी हुई एक नॉनिस्टिक पैन ले रही हूं, उसमें मैं कोई घीव अगर नहीं डाल रही हूं, फ्लेम बिलकुल स्लो रहेगी, यहां पर स्थीनी के साथ इसे पका रही हूं, अगर यहां पर पानी होता, तो होगा क्या, कि इसका कलर भी पीला-पीला हो जाएगा, सुखाते-सुख अब यह दोनों को ही मैं एक साथ पका रही हूं, एक बात का ध्यान रहे, पानी तो हमने निचोड़ी दिया था, पर फिर भी से कंटिनेसली यहां पर चला लीजे, बस यही एक महनत है, अगर हम चलाएंगे नहीं, तो यह पीला पड़ जाएगा, अगर आप कंडन्स मिल्क और यह चीनी नहीं डालते, तो इसके बदले आप आधा कप के आसपास गुड़ डाल सकते थे, आधा पॉना कप, लेकिन वो फिर थोड़े लाल रंगे बनते, यह आपकी च्वाइज है, अब पानी पूरा सूख चुका है, इसे थोड़ा ठंडा करेंगे, अब यह बाकी का कि आधा हमने बचा क्यों दिया, अखिर असक इसका क्या कारण है, क्योंकि इस मिठाई का नाम सुना होगा आपने काचा गूला, काचा गूला का मतलब एक कच्चा फ्लेवर इसके अंदर आना चाहिए, तो आधे को हमने अच्छे से पका लिया, चीनी के साथ, अब यह पका गूल गूल भी बनेगा, और इसके अंदर कोई भी कलर नहीं आया, वाइट का वाइट ही रखा है, चलिए सबको हमने अब मिक्स कर दिया, अब आप हाथों में ले लिजे, एक एक चमच भर के इस मिठान को, जितना बड़ा आपको बनाना है, बना लीजे, और साइड में र किसी भी भोग में, प्रशाद में, ये बहुत ही अमेजिंग चीज है, इसी तरीके से सारे गोल बना लीजे, लग रहना बड़े संदर से, अब इसके उपर लगा लीजे, पिस्ते की कतरन, या केसर, इलाइची, जो आपका मन करें, इसे आप किस तरीके से सजाएंगे, कब बनाएंगे, कैसी लगे ये तीनों रेसिपी, आपको मुझे कॉमेंट करना बिल्कुल न भूले, वीडियो पसंद आए, लाइक जरूर कीजे, जादा से जादा शेयर कीजे, इस चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई कंजूसी ना कीजे